सेर एक बहुती डिरावने मगर गौर्जियस क्रियचर हैं जिने जंगल का राजा कहा जाता है लेकिन इन सेरों में से कुछ सेर बहुती दुरलब हैं जो पूरी दुनिया में गिंती की संख्या में मौजूद हैं आज मैं आपको कुछ दुरलब सेरों के बारे में बताऊंगा तो चलिए जान लेते हैं लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन भी दबा दीजे वाइट लायन सफेज सेर बहुती दुरलब हैं जो पूरी दुनिया में कुछी जगों पर मौजूद हैं सफेज सेर को सबसे पहले 1975 में देखा गया था इन सेरों को कहीं कहीं पर चिडिया घरों में पाला गया है सफेज सेरों के बच्चे बहुती महंगे दामों पर बिखते हैं जिनकी कीमत करोड़ों रुपय तक होती है वेस्ट अफ्रिकन लायन ये सेर ज्या ब्लेक लायन ये एक बहुत ही दुरलब परजाती के सेर हैं ऐसा माना जाता है कि ये पूरी दुनिया में सिर्फ दो कि संख्या में मौजूद हैं इन में से एक ब्लेक लायन की पहली तस्वीर 2012 में सामने आई थी ब्लेक लायन देखने में बहुत ही सुन्दर लगते हैं इसासा लायन कुछ सेर अपने यूनीक कलर के कारण दुरलब है तो कुछ हंटिंग के कारण लेकिन इसासा लायन अपनी ये कमाल की खुबी की कारण दुरलब है ये खुबी ये पेडों पर चड़ना इसासा लाइन पेडों पर चड़ जाते हैं जो कि बहुत ही आश्र की बात है क्योंकि सेर पेडों पर नहीं चड़ पाते हैं इन सेरों को देखने के लिए लोग दूर दूर से चिडिया घरों में जाते हैं ट्रांस्वाल लायन ट्रांस्वाल लायन सीरो की एक सब स्पेसीज है जिसको साउथ इस्टर्न लायन के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यह मुखिता अफरिका के साउथ इस्टर्न हिस्सों में पाए जाते हैं मेल ट्रांस्वाल लायन एक सुचास से दोसोपचास के जी तक और फीमेल ट्रांस्वाल लायन 117 से 181 के जी तक वजनी होती हैं लेकिन यह सेर हंटिंग के कारण अब लूप्त होने के कगार पर हैं तो बस आज की वीडियो में इतना ही आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बताइए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी बेल आइकन दबाएए जिससे आप हमारे आने वाले वीडियो के नोटिपिकेशन सबसे पहले पास सकें